एक नई बैच चल रही है उसमें आठवां सेशन है। अब ध्यान दो इधर साइड में समझो, आज हम सब पढ़ने वाले हैं एलसीएम एंड एचसीएफ। बहुत ही ध्यान से देखना, प्यार से देखना, बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आएगा, ये हमारी पूरी गारंटी होगी। लेकिन क्लास को पूरा देखना, बीच में बिल्कुल भी छोड़ के ना जाना, ठीक है। जिनको कोई भी इंक्वायरी करना है, नीचे नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, उसको नोट करें और उस पर इंक्वायरी करें। दिन में यहाँ पे बातचीत नहीं करना है कोई भी प्रकार की। चलो फिर गुड। अब देखो समझो, पहले हम इनसे अपना परिचय करवाते हैं। इनसे अपना परिचय नहीं, मतलब इनका परिचय आपसे। देखो सुनो, एलसीएम क्या होता है और एचसीएफ क्या होता है, समझिए। एलसीएम एंड एचसीएफ दोनों क्या होते हैं, इनका मतलब क्या है और इनका जो एक प्रकार से बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हम आपको देंगे एकदम निचोड़ के। जैसे नींबू निचोड़ने पर उसमें रस निकलता है ना, तो आपको सिर्फ रस रस मिलेगा, बस नजरें गड़ा के रखना। देखो इधर साइड में एलसीएम का जो फुल फॉर्म होता है, पहले तो ये समझो इंग्लिश वाला, फिर हिंदी वाले में बात करेंगे। इसका फुल फॉर्म होता है बच्चा least, L E A S T, least common multiple. अभी आगे देखते रहो सब मिलेगा। लीस्ट कॉमन मल्टीपल इसका फुल फॉर्म होता है। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं आप जानते हो? हिंदी में क्या बोलते हैं जानते हो कि नहीं? देखो समझो, लघुत्तम समापवर्त इसको बोलते हैं हिंदी में लघुत्तम, बड़ा ही खतरनाक हिंदी है इसकी, समापवर्त। देखो ध्यान देना, ये समापवर्त होता है हिंदी में। कुछ बुझा रहा है कि नहीं बुझा रहा है? हाँ देखो हमारा थोबड़ा मत देखो, तुम केवल बोर्ड देखो, बोर्ड दिखना चाहिए, बाकी कुछ दिखे या ना दिखे। देखो समझो, एचसीएफ का मतलब क्या है, और हाँ एचसीएफ तो बात करेंगे बाद में, इसमें एक चीज और मतलब होता है यार। एलसीएम का जो मतलब होता है ना बाबू, ये तो लीस्ट कॉमन आप समझ गए, इसका एक और भी नाम है, वो क्या है, इसको लीस्ट कॉमन डिवाइजर भी बोलते हैं, चाहे तो मल्टीपल बोलो या डिवाइजर बोलो। और ऐसा क्यों, ये अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा, अभी आगे देखते चलो पूरा समझ से, ठीक है। प्रियंका कुमारी जी, इसके पीछे का जितने भी क्लास है वो प्लेलिस्ट में है, आप प्लेलिस्ट में जाके देखो, सारा क्लास है पीछे वाली। चलो आगे बढ़े, समझो। एचसीएफ को कहते हैं highest, H I G H E S T, highest common factor, highest common factor. आप समझो इधर साइड में देखो, बहुत ही प्यार से समझो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर।
आ, किरण मौर्य आपकी स्पेलिंग गलत है हाईएस्ट की, ठीक है। और इसको एक नाम और भी बोलते हैं जी सी एफ। देखो भैया यहाँ पे सी लगाना नहीं बोलना, नहीं तो बड़ा खतरनाक वर्ड बन जाएगा, ये जी एफ बन जाएगा। हाँ बस उसका मतलब तुम समझ जाओगे तुरंत, इसका तो चाहे ना ही समझो। देखो इसको बोलते हैं ग्रेटेस्ट, जी आर ई ए, ऐसे ही कुछ होता है ग्रेटेस्ट। मैंने सही लिखा है क्या? कॉमन फैक्टर। तो ये इनके हो गए हिंदी के फुल फॉर्म, क्योंकि हम पढ़ेंगे एकदम जीरो से, एकदम शुरू से पढ़ेंगे, इस वजह से ये मैंने आपके लिए लिख दिया। आप इसे देख लो, छाप लो प्यार से, उसके बाद फिर हम आगे की कुछ कहानी आपको बताते हैं। हो गया भैया? मालविया जी कुछ समझ में आया? नारायण दिव्यांग सेवा संस्थान इकदिल जीपू सांख्या इटावा से, ठीक है भैया, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। चलो आप सभी छात्र इस सेशन को शेयर जरूर करो, और जो लाइक नहीं किए ना वो लाइक जरूर करें। अगर लाइक नहीं करोगे ना तो इसी महीने ब्रेकअप होगा, याद रखना, समझ रहे हो ना। तो भाई अगर इस मुसीबत से बचना चाहते हो तो जल्दी से करो तुरंत, और यकीन ना हो तो देख लो फिर। चलो समझ गए ना, चलो चलो ठीक है। आज मुझे ये मिला था, कोई बोला था, इसलिए मैंने कहा कि आपको बता दूं, हो सकता है आप पे भी कुछ इफेक्ट पड़े। आ, तो इसको लिख लो, थोड़ा मैं छोटा कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा जूम लग रहा है, जगह मुझे कम मिल रही है लिखने की, इसलिए मैं इसको थोड़ा छोटा कर दूँ। आ, वैसे ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा हल्का सा। चलो ठीक है, ओके। अब देखो इतना हो गया ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना, किसी को कोई समस्या नहीं ना। चलो ठीक है, आप समझते हैं। कहाँ से मिलेगा भाई, अगर तुम्हारे दिमाग में ही गोबर भरा है तो अब उसको साफ तो नहीं करेंगे हम। ये समझ गए आप? हाँ, अभी इसमें मैंने एक चीज़ नहीं बताया, वो क्या है, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं। देखो यार आ, इसकी हिंदी जो है नीचे दिख तो रहा है ना, इसको बोलते हैं महत्तम, महत्तम समापवर्तक। देखो आ, मतलब समझना दोनों में अंतर। देखो ये वर्तक है, ये वर्त है, समापवर्त, और ये समापवर्तक। यहाँ पे फैक्टर वर्ड यूज हुआ हर जगह, और यहाँ पे मल्टीपल या डिवाइजर, दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। समझ रहे हो ना, समझ रहे हो कि नहीं भाई? देखो ये सबको नहीं बोल रहे हैं, कुछ ऐसे गधे टाइप के आ जाते हैं, वो एकदम परेशान कर देते हैं, तो उनको बोलना भी पड़ता है, जरूरी भी है उनके लिए, नहीं तो वो समझते ही नहीं है। हिमांशु गुप्ता जी गुड नाइट बच्चा, ठीक हो ना? अमन कनौजिया, पीएक्स गेमर, डिविडेंड नहीं समझाएंगे क्या करें, डिविडेंड नहीं समझे बच्चा, तुम पानी पी के आ जाओ पहले, हाँ नहा भी लेना अगर टाइम रहेगा थोड़ा सा, और फिर आना। चलो।
आगे चलें, अब देखो समझो, ये चीज तो आप लोग समझ गए होंगे। देखिए अगर हमें किसी दो भी टॉपिक के बारे में शुद्ध भाषा में बोलें तो अगर हमें किसी दो टॉपिक का अध्ययन करना है तो हम उन दोनों में अंतर समझेंगे, मतलब डिफरेंस। और अगर डिफरेंस समझ में आ गया, डिफरेंस समझ में आ गया तो उसको समझना आसान हो जाता है। देखो कैसे समझो, इधर साइड में, इधर साइड में देखो, आ, यहाँ दिख रहा है ना, इसमें बीच में एक लाइन खींचो, एक लाइन खींचो, भले ही ये अलग अलग समुदाय के लोग हो गए ऐसे मान लो, क्योंकि आज के ज़माने में इतना विष फैलाया जा रहा है ये कि आप लोग को ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चलो देखो, एल सी एम एंड इधर साइड में एच सी एफ। तो सबसे पहले आप अपने दिमाग की जो ढक्कन है ना उसको खोल लो और खोल के उसमें ये भर दो कि एलसीएम और एचसीएफ सदैव दो या दो से अधिक संख्याओं का होता है, किसी एक गिनती का एलसीएम या एचसीएफ नहीं होता है। कुछ ऐसे भी लड़के हैं जो वीडियो में बहुत बार कमेंट करते हैं, सर अठहत्तर का एलसीएम बता दो, अरे दो सौ अड़तालीस का एलसीएम बता दो। अरे गधों खच्चरों, ये एक नंबर में नहीं होता है, दो या दो से अधिक नंबर का होता है, समझ रहे हो ना। चलो अब आगे देखो, समझो आगे साइड में समझो भाई, शंकर लाल को इनको हाइड कर दो एकदम से, हाँ चलो। और जो भी फालतू कमेंट करें उनका कमेंट ध्यान से देखो आप और जल्दी जल्दी से उनको किनारे लगाते जाओ, आपका यही काम है। अब देखिए इधर समझिए, आ, हम क्या कर रहे हैं, डिफरेंस समझ रहे हैं। आज के बाद ये नहीं कहना कभी कि मुझे एलसीएम नहीं आता है, बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट आएगा, बस समझना प्यार से। इधर नंबर हम ले ले रहे हैं, कौन कौन सा नंबर है समझो। नंबर जैसे हमने ले लिया, एकदम छोटे छोटे नंबर हैं, प्यारे प्यारे, अभी एकदम छोटे छोटे से हैं ये, फोर और एट। अब देखो दोनों में अंतर समझो, यहाँ समझो, फोर और एट का एलसीएम। देखो बच्चा, एलसीएम करने की दो तरीके होते हैं, एक होता भाग विधि, एक होता है गुणनखंड विधि। तो पहले आप मुझे ये बताओ कि कौन सा विधि किया जाए, जल्दी बताओ कौन सा विधि किया जाए। भैया आपको समझ में नहीं आ रहा, शंकर लाल को हाइड क्यों नहीं कर रहे हो? हाँ मिल नहीं रहा का आपको? मतलब हम आठ बार बताएं तब करेंगे, आप ध्यान दीजिए ना इन लोगों को, इसीलिए तो बैठे हैं, खोए रहते हैं खुद ही आप, काफी देर से डंडा किया है। देखो इधर फोर एट, फोर एट का, हाँ मैंने आपसे कहा कौन सी विधि से करें, तो आप लोग मुझे पता है कि दोनों चाहते हो। हाँ कुछ कहेंगे देखो भाई तुम बोल दो डिवीजन और हम बोल दे मल्टीपल, और ये कंफ्यूजन में हो जाएंगे, दोनों करवाएंगे। चलो ठीक है हम दोनों करवाएंगे, दोनों करवाएंगे, लेकिन पहले एक विधि, पहले हम भाग विधि से करवा दे रहे हैं। अच्छा गुणनखंड कर लो, चलो ये फोर है और ये एट है। तो पिछली क्लास में हमने फैक्टर पढ़ा है, पढ़े हो ना, गुणनखंड पढ़े हो ना बच्चा लोग, फैक्टर पढ़े हो ना। फैक्टर नहीं बताऊंगा इस क्लास में, पिछली क्लास में पढ़ाया हूं, अगर नहीं देखे हो तो उसको देख लेना। स्क्रीन पे नीचे नंबर जा रहा है, मैसेज में धीरे धीरे खिसक रहा है, सबसे नीचे देखो, उस नंबर को लिख लो, अगर आपने नहीं देखा तो संपर्क करना। तो इनके फैक्टर टू और टू होंगे और इनके फैक्टर में एक और दो हो जाएगा शामिल, बस ये हो गए फैक्टर। एलसीएम में क्या करते हैं बच्चा, देखो मुझे पता है तुमको मालूम है, आता है, अभी ज्यादा न छटपटाओ, अभी थोड़ा देर में ठंडे हो जाओगे जब कुछ क्वेश्चन आगे बढ़ेगा। छोटा छोटा चीजें अगर आती हैं तो लोग काफी फड़फड़ाते हैं और फिर गिर जाते हैं धड़ाम से नीचे। धैर्य बना के रखो, सब्र रखो बच्चा। आओ देखो इधर, अपच नहीं होगी, हजम करेगो। चलो देखो पहले, ये दो इसमें भी है, इसमें भी है, हाँ एक नंबर कॉमन है, मतलब दो दोनों में है ना। और देखो ये दो भी दोनों में क्या है, कॉमन है। तो जो एलसीएम क्या कहता है कि जो नंबर दोनों में कॉमन है उनमें से, मतलब जोड़ा बना लो एक प्रकार से, पेयर, इसमें से एक यहाँ लिख दो, ये ठीक है, इसमें से भी एक यहाँ लिख दो, लेकिन ये कहता है वही सबका साथ, और आगे वाला वर्ड नहीं बोलेंगे क्योंकि लोग इस नाम पे अब गाली दे रहे हैं। सबका साथ मतलब जो इसे बच रहा अकेला ना उसको भी लिख लेंगे, ये ठीक। हाँ पहले अच्छा लगता था ये कुछ दिन पहले। अब इस तरह से इसका मल्टीपल कर लेंगे तो दो दूना चार दूना आठ हो जाएगा। ये हो गया आपका गुणनखंड विधि से एलसीएम, ठीक है, मतलब फैक्टर, फैक्टर ही तो बोलेंगे, हम्म मेथड से क्या है ये गुणनखंड हो गया। अब आगे देखो, ये तो आपका हो गया क्या, एलसीएम हो गया। दोनों में हम अंतर आपको समझा रहे हैं, एलसीएम और एचसीएफ में आखिर अंतर क्या होता है। पहले एक ही क्वेश्चन के बाद आप एकदम क्लियर से समझ जाओगे, लेकिन देखो तो पहले जो कमेंट के पीछे डंडा किए हैं उनसे निवेदन है बच्चा पढ़ाई पे भी ध्यान दे लो, जिंदगी में बहुत कुछ करना है। हाँ समझ रहे हो? आओ चलो, इसका भी वैसे ही करेंगे, सब कुछ वैसे ही करेंगे, बस थोड़ा सा प्रक्रिया बदलेगी। इसके भी फैक्टर वही आएंगे, ऐसा नहीं कि वहां वो दो दो था तो यहाँ दो और दस हो गया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। समझो यहाँ पे दो दो और दो। एचसीएफ में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो क्या होता है कि पहले तो जिसका पेयर बन रहा है उनको बना लो, मतलब जिनके जिनके जोड़ी बन रही है उनको बना लो, और जो कुंवारे बचेंगे उनको भी बाइकाट कर देना, अंदर एंट्री नहीं है उनकी। देखो कैसे ये इनके पेयर बन गए, कितने बने, दो जोड़ी बन गई। अब यहाँ पे लिख लो एचसीएफ, ये तो मैं लिख रहा हूँ थोड़ा शार्ट करके, बाकी यहाँ लिखना चाहिए H C F of four comma eight, ठीक है, सही यही है शुद्ध भाषा में, H C F of four comma eight equal, इसमें दोनों पेयर से एक दो लिखोगे, दूसरे वाले दोनों पेयर से एक दो लिखोगे।
एलसीएम में क्या था, जो एक बेचारा अकेला बच रहा था, ये तनहा सा, इसको भी साथ लिख लेते थे, लेकिन ये सब बड़े खतरनाक हैं, ये कहने नहीं तुम दूर ही रहो, उसको नहीं लिखेंगे, बस छोड़ देंगे उसको। अब इसका फाइनल में हो जाएगा फोर। अब आप समझो पहले मतलब, क्या मैंने सही लिखा है? हाँ मैंने सही लिखा है गलत? अब रुको मैं बताता हूँ, सिद्ध करके दिखाता हूँ। मैथमेटिक्स इसीलिए तो आसान होती क्योंकि इसमें बहुत ही चीज़ें सिद्ध की जा सकती हैं। अब देखो इधर समझो, अनुष्का शुक्ला जी गुड इवनिंग, बहुत जल्दी आई हैं आप काफ़ी। चलिए फोर और एट ये हो गया। अब अंतर समझो, मतलब समझो। देखिए नंबर तो सेम थे दोनों में, इसमें भी फोर एट था, इसमें भी फोर एट था, इसका आंसर एट आया, इसका फोर आया। अब तुम लोग के दिमाग में ये होगा कि एलसीएम जो है वो भैया छोटकी गिनती होती है, एचसीएफ बड़की गिनती होती है। कुछ लोग कहेंगे एचसीएफ बड़की गिनती है, एलसीएम छोटकी गिनती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। पहले मतलब समझो। देखो ये जो है ये डिवाइजर है या मल्टीपल है, ठीक है। एट जो है क्या है, डिवाइजर है या मल्टीपल है, जबकि ये फोर जो है वो फैक्टर है। क्या है ये? फैक्टर है। किसका फैक्टर है? ये फोर और एट का फैक्टर है। अब इसको मोटा मोटा ऐसे समझ लो, इधर साइड में देखो, यहाँ पे भाई अनिल को भी हटा दो थोड़ा देर के लिए, तो थोड़ा ठंडा जाए वो भी हल्का सा, फिर आ जाए। हाँ अनिल चलो अब इधर समझो। देखिए अगर आपको मैथ नहीं आती है तो आपको ईमानदारी से देखना होगा और जो चीज़ें आपको आती हैं उनको भी देखना होगा, सब्र बना के रखना होगा। ये नहीं कि मुझे ये तो आता है मैं इसको काहे देखूं, तभी समझ में आएगा, ऐसा मज़ा नहीं आएगी, ठीक ना। जो चीज़ें आपको आती हैं उसको भी समझना होगा। हो सकता है कुछ चीज़ें इसमें से आपको आ रही हों, लेकिन फिर भी आपको देखना पड़ेगा। हमने नंबर चुना था फोर और एट, हमें आपको समझाना है फुल मतलब कंप्लीट बेसिक कंसेप्ट, कैसे क्यों कब समझो। इनका जो एलसीएम आया था वो कितना आया था भाई साहब, आठ आया था। और इनका जो एचसीएफ आया था वो कहाँ आया था, आप लोगों ने देखा था, मैंने छुपाया नहीं था, कैमरे के सामने ही आया था, फोर आया था। अब दोनों का मतलब समझो, समझो और प्यार से देखो, ठीक है। देखो इधर, ये एलसीएम कितना आया था, एट आया था ना। इसका मतलब ये हुआ कि एट को आप इसके अंदर लिखोगे, ठीक है, एट को इसके अंदर लिखोगे और दोनों नंबर से बारी बारी भाग करोगे। ये देखो दोनों नंबर से बारी बारी भाग करोगे, फोर से भी और एट से भी, और कंप्लीटली डिवाइड होना चाहिए, तब एलसीएम सही माना जाता है। यही मतलब है एलसीएम का, ठीक है। और हाँ इधर साइड में देखो, एचसीएफ क्या का क्या मतलब है? एचसीएफ का क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि आप फोर से बार बार भाग करोगे। कुछ दिमाग में घुसा कि नहीं? इसमें एलसीएम इसके अंदर में रखा जा रहा है, इसमें एचसीएफ बाहर रखा जा रहा है, यानी एचसीएफ से भाग करके हमें उन दोनों नंबर को कंप्लीटली डिवाइड करना है, जबकि एलसीएम जो आएगा उसमें इन नंबरों से भाग करना होता है। यही अंतर होता है। जो सीरियसली समझ रहे हैं वो समझ गए होंगे, और जो ऐसे आए हैं धर्म निभाने के लिए वो निभा रहे हैं। चलो तो अब हम फोर से इसको भाग करेंगे तो आपको पता है कितनी बार जाएगा भैया ये, फोर टू जा एट। देखो ये पूरा पूरा कट गया, जीरो आ गया, यानी ये क्या है, सही है। लेकिन ये इसी तरह से एट से भी कटना चाहिए, तो भाग दे लो, एट वन जा एट, जीरो, ये भी हो गया, कट गया, खत्म हो गया। हाँ बात समझ में आया ना? LCM HCF product of number, जी बिल्कुल सही कहा आपने। इंग्लिश तो मुझे नहीं आती भाई, हिंदी में ही बताता हूँ। चलो ये हो गया, समझ गए। अगर ये एलसीएम गलत होता, अगर ये गलत होता तो ये ऐसे भाग जाता ही नहीं, नहीं फिर इसमें कोई ना कोई अड़चन आ जाती और वो कंप्लीट नहीं होता ढंग से। समझ गए ना? मैं कुछ ज़्यादा बोल रहा हूँ तेज क्या आज, क्योंकि मुझे लग रहा है वॉइस कभी कभी रेड क्रॉस हो जा रही। चलो ठीक है, थोड़ा धीरे बोलेंगे, काहे चिल्लाएंगे। चलो अब इनमें विभाग कर लो, फोर वन जा फोर, आ, ये क्योंकि पहला नंबर क्या था, फोर था, ये जीरो हो गया, और एट, ये एट है ना, इसको भी फोर से ही भाग करोगे। देखो कुछ समझ में आया ना? जल्दी से सभी बता दो यस, आया ना समझ में? समझ में आया ना? हाँ चलो भाई, जितने भी नए साथी जुड़े हैं उनसे निवेदन है चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें बच्चा, जिससे कि पढ़ सकें, और जितने भी पुराने मित्र हैं वो सभी इस सेशन को लाइक अवश्य करें। भाई आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है बाबू, इस सेशन को लाइक जरूर करो, ऐसे मजा नहीं आता फिर मैं क्यों पढ़ाऊं बताओ। अगर आप लोग पूरी तरह से सपोर्ट करो तो हम सोच रहे हैं इसी हफ्ते एक ऐसी क्लास चलाएं एक दिन कम से कम छः घंटे की लाइव, मतलब सुबह दस बजे से चल जाए तो चार बजे तक, उठना नहीं, कोई भी खाना पानी लेके बैठना, राशन बांध के बैठना, ठीक रहेगा ना? अगर सभी रेडी हो तो बोलो यस। उस दिन पूरा मैथ कंप्लीट हो जाए, बेसिक वाला कंप्लीट हो जाए, बिल्कुल ये टेंशन ही खत्म हो जाए कि हाँ मुझे मैथ नहीं आती। लेकिन हाँ आप लोग अगर तैयार हो जाओ तब, मुझे पता है सब तैयार नहीं होंगे। रबिता कुमारी, प्रियंका, पीयूष, मृत्युंजय, हाँ मुझे पता है प्रियंका कुमारी को बड़ा काम है, मिस्टर प्रदीप। चलो तो ये तो था एकदम बेसिक बच्चों वाला जो मैंने आपको पढ़ाया और आपने देखा, कुछ लोगों ने प्यार से देखा, कुछ लोग अंदर अंदर गरिया रहे थे कितना छोटा काहे बता रहे हैं। तो चलो ठीक है, अपनी अपनी हाँ सोच है, कोई अच्छा सोच सकता है, कोई बुरा सोचता है। हाँ चलो आगे बढ़े फिर। सभी रेडी हो ना? पाँच घंटा के लिए, छः घंटा के लिए रेडी हो कि नहीं? Pratibha Kesarwani, no sir, night में चला दीजिए, डे में नहीं। मतलब हम शैतान वैतान दिख रहे हैं क्या? हमारे खोपड़ी पे शैतान लिखा है, हम रात में चला दें, पूरा रात लाइव पढ़ाएं? हाँ रात में तो ऐसे सब सोते रहते हैं। हाँ संडे वनडे को ही करेंगे, वैसे दिन में नहीं करेंगे, मुझे पता है। अरे मुझे भी तो काम रहता ना यार। चलो इधर आगे बढ़ते हैं, समझो इधर। अब हम आप लोगों को एक छोटा सा क्वेश्चन देंगे, प्यारा सा। आप लोग बताना, जब चलाएंगे बताएंगे पहले से, एक आध हफ्ता पहले से बता देंगे, तीन चार दिन पहले से। चलो कोशिश तो यही है कि एक दिन हो जाए छः घंटे की, ट्राई करते हैं, फिर बारह घंटे की चलाएंगे पूरा रात वाली। आप लोग लेकिन साथ देना भाई, क्योंकि आसान नहीं होता इतनी बड़ी क्लास। तो अब हम सबसे पहले केवल और केवल एलसीएम पढ़ेंगे। अंतर तो मैंने बता दिया। क्वेश्चन है एकदम छोटा सा है, प्यारा सा, ट्वेल्व और थर्टी टू का एलसीएम। जल्दी से आप सभी में से कोई बताए कितना आएगा। चलो जल्दी करो, कितना आएगा, एक बार कोशिश करके देख लो बच्चे, कितना आएगा भाई। क्या हुआ, जल्दी करो सभी। मैंने एक क्वेश्चन पूछा है, इधर साइड में हट जाता हूँ। चलो दिख रहा है ना सबको? हम्म अच्छे से दिख रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं ना? आ, देखो यार, बोलते बोलते कभी कभी मतलब गला भी सूख जाता है, क्योंकि लोग तो लाइव देखते हो दिन में सिर्फ एक ही बार, और बाकी मैं चिल्लाता हूँ दिन में कई बार। हाँ भाई देखो, बेइज्जती ना करो, ठीक है, बात समझो, नहीं तो ज़्यादा बेइज्जती करोगे तो फिर अभी गड़बड़ हो जाएगा। चलो सभी जितने भी साथी जुड़े हैं वो क्लास को लाइक जरूर करें, जल्दी करें, देर ना करें। मैंने एक आंसर पूछा था, लेकिन ये गधे अभी तक उत्तर नहीं बताया भाई। हाँ कुछ तो नाराज हो रहे हैं बहुत तेज से, क्या ये गधे वधे बोल रहे हैं हमें। हम्म एसल्ट बेस्ट गेमिंग, बच्चा तुम्हारी सारी स्पेलिंग तो मुझे गलत लग रही है हमारी इंग्लिश के according. Deepak Kumar, Piyush Kumar, J P Y Yadav, Kishore power, power है भाई, पवार लिखा है यार, देखो मुझे यही तो कहा ना कि इंग्लिश नहीं आती। चलो देखो इधर साइड में समझो, हमें क्या करना है, इनका एलसीएम करना है। दोनों मेथड में बताऊंगा, एक गुणनखंड विधि, एक भाग विधि। समझना, देखना और प्यार से देखना। देखो गुणनखंड विधि इधर साइड में, गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि में क्या करते हैं, दोनों नंबर को अलग अलग ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिख करके इनके गुणनखंड करते हैं, मतलब फैक्टर निकालते हैं। मैं एक बार आवाज देख लूं कैसे आ रही, फिर आगे बढ़ते हैं। गुणनखंड विधि इधर साइड में, गुणनखंड विधि। गुणनखंड विधि में क्या करते हैं, दोनों नंबर को अलग अलग ऐसे लिखते हैं। अनुष्का शुक्ला जी, मैंने आपको गधा नहीं कहा, क्योंकि मैं सबसे बड़ा गधा तो खुद ही हूँ, तो मैं आप लोगों को काहे बोलूंगा। आप खुश हो ना, आप लोगों को नहीं कहा, मैं खुद गधा हूँ और तुम लोग गधे से पढ़ रहे हो। अब तुम लोग क्या हो खुद डिसाइड कर लो। चलो आगे चलो, देखो इधर ये इनके क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे। अब समझो, ये दो दूना चार तिया बारह, इसके फैक्टर करोगे दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और दूना बत्तीस। अब क्या होगा, आप लोग अगले स्टेप में क्या करोगे, अभी अभी मैंने बताया था, बहुत सारी चीजें तो मैंने बता दिया था, इधर समझो। अब हम यहाँ नीचे लिखेंगे एलसीएम ऑफ ट्वेल्व कामा थर्टी टू, या फिर हिंदी में लिखोगे तो कुछ अलग नहीं लिखोगे, बारह कामा बत्तीस का लासा बराबर या एलसीएम बराबर ऐसे लिखोगे, ठीक है। चलो देखो आगे क्या करोगे, आ, नीचे दिख रहा है, मुझे लग रहा है नहीं दिख रहा है इसके नीचे, अब इसके नीचे लिखने का मतलब है गड़बड़ हो जाएगा, चलो जाने दो, इधर कर देता हूँ। समझो एलसीएम ऑफ ट्वेल्व कामा थर्टी टू। इसके बाद हम एक काम करते हैं, पता है क्या करते हैं, यहीं से समझो, नीचे से इनके पेयर बनाते हैं और मिलाते हैं कि ऊपर नीचे में कितने कितने नंबर एक में मिल रहे हैं, ठीक है। देखो ये वन पेयर बन गया ना, एक जोड़ा बन गया। अब आगे देखो इधर साइड में समझो, किरण मौर्य आपका कमेंट आ रहा है, आप काहे को परेशान है, हाँ ब्लॉक तो नहीं किया गया आपको। चलो दो पेयर बन रहा है। अच्छा एक बात बताओ, क्या इसमें कोई और भी पेयर बन रहा है? देखो दो इसमें भी था, इसमें भी था, इसमें भी था, इसमें भी था। कहने का मतलब दोनों के गुणनखंड में वो नंबर होना चाहिए, बस इतना ही करना है, ठीक है। अब तीन देखो है इसमें क्या, नीचे वाले में कहीं तीन है क्या? नहीं है ना, हाँ नहीं है ना, इसमें कहीं नहीं है। अब क्या करेंगे हम, जो पेयर आया है ना, दो पेयर बनाए, उसमें से एक एक नंबर लिखेंगे, दूसरे वाले से भी एक नंबर लिखेंगे। उसके बाद क्या करते हैं आप जानते हो, उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद अब देखो ये भैया इनकी तो जोड़ी बन गई, अब कुंवारे कितने बचे हैं उनको देखो कितने हैं, हाँ इनकी संख्या ज़्यादा होगी है ना, वैसे भी नौकरी मिल नहीं रही इन लोग को भी, ये लोग भी परेशान है। चलो देखो इधर साइड में समझो, भाई परमानेंट किसी को ब्लॉक ना करो, किरण मौर्य को भी ब्लॉक कर दिया। देखिए ये लोग जो शिकायत कर रहे हैं, आ, केवल आप लोग हाइड किया करिए पाँच मिनट के लिए, ठीक है। किसी को एकदम से हाइड मत, मतलब ब्लॉक मत किया करिए, क्योंकि बच्चे हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। वो भले गड़बड़ कर रहे हैं लेकिन हाँ उनको एक बार वार्निंग दे दो हाइड करके फाइव मिनट के लिए। चलो अब आगे देखो समझो, आगे देखो समझो, ये बन गया। अब थ्री देखो अकेला बच रहा है, ये टू बच रहा है, टू बच रहा है, टू बच रहा है, जितने भी बच रहे हैं ये सब उसी में आ जाएंगे पीछे, समझ गए ना। जैसे ये थ्री और ये फिर तीन बार दो दो है ना, तो एक आ, नहीं दिख रहा है, उसके ऊपर ओवर जा रहा है मुझे लग रहा है, जाने दो ठीक है। एक बार दो दिख रहा है ना, हाँ दिख रहा है, दो और तीन, बस हो गया। कितना आएगा कोई फाइनल करके बताएगा कि नहीं? हाँ कोई फाइनल करके बताएगा कि नहीं? आप पाँच मिनट के लिए हाइड किया करिए, एकदम से मत किया करिए ना। ये अभी एटीट्यूड बॉय को क्या किए परमानेंटली। अब देखो समझो, दो दूना चार तिया बारह और बारह दूना चौबीस दूना अड़तालीस दूना छियानबे, नाइन्टी सिक्स आएगा ना। बिल्कुल सही कहा आपने, सबका मल्टीपल कर लेना भैया, गुणा कर लेना है, नाइन्टी सिक्स आएगा। समझ में आया ना सभी को कैसे कैसे क्या क्या करना था, आप सभी समझ गए मुझे लग रहा है। ब्रजेश राजपूत जी बहुत अच्छे, उमंग मिश्रा, प्रतिभा केसरवानी, अनुष्का शुक्ला, किरण मौर्य, अजय एपी, पीयूष, विनय कुमार। विनय कुमार जी आप मुझे ये बताइए, आप वही विनय कुमार हैं रीजनिंग वाले गुरुजी? अगर हाँ तो जल्दी से वाई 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 लिखो तीन बार, एक कोड है आपके लिए, ठीक। मिस्टर विनय कुमार आप रीजनिंग वाले गुरुजी हैं मुझे लग रहा है, जहां तक पूरा उम्मीद तो यही लग रही है। जल्दी बताइए, आगे बढ़ते हैं। आप लोग इसको लिख लो भैया और सेशन को लाइक जरूर करो। मैं मिटाने चल रहा हूँ, मैं इसको मिटाने चल रहा हूँ इधर साइड में। अब चलो अगले सवाल का जवाब देना, अगले सवाल का जवाब देना, एकदम छोटा सा है, नन्हा सा। नहीं है, चलो ठीक है, कुछ कंफ्यूजन थी मुझे। फोर्टी एट कामा नाइन्टी सिक्स, इसका एलसीएम करके बताओ कोई तो, जल्दी करो भाई, एनीवन कोई भी इसका एलसीएम करके बताओ। देखो जिनको मैथ नहीं आती ये सिर्फ उनके लिए क्लास है, जिनको आती है वो लोग आकर के थोड़ा उटक पटक करके चले जाते हैं। लेकिन याद रखें ना, जिनको नहीं आती ना उनका शराब तुम्हें बहुत तेज से लगेगा अगर उनकी क्लास में डिस्टर्ब करोगे, क्योंकि वो अंदर से खुद ही फ्रस्ट्रेटेड है पहले से, और उनकी बोली ना गोली जैसे लगेगी। याद रखना, इसलिए क्लास में डिस्टर्ब ना किया करो। अगर आती है तो ठीक है, कुछ और काम करो, काय डंडा कियो यहाँ आके, समझ रहे हो ना। चलो।
जितने भी साथी जुड़े हैं सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ये बिल्कुल फ्री क्लास होती है यूट्यूब पे, सब्सक्राइब करना ना भूलें। एवरी डे रात के नौ बजे से चलती क्लास, ठीक है। संध्या मिश्रा जी आपका नाम नहीं लेते हैं। संध्या जी देखिए, वैसे तो हम नाम किसी का नहीं लेते हैं, बात समझ में आई ना? हाँ, लेकिन जो उत्तर बताते हैं पहले उनका नाम मुझे मजबूरी में बुलाना पड़ता है, बस यही बात है। आप लोग जुड़े रहो, सबका नाम बोलेंगे, सभी खुश रहोगे। बस चलो कुछ काम भी कर लिया करो ना, नाम के पीछे काहे पड़े हो इतना। फातिमा जी कह रही हैं कि तरीका बहुत अच्छा है समझाने का, घर के सभी फोन से लाइक कर दी हूँ। फातिमा जी आपको ढेर सारा thank you, इतना thank you, इतना मतलब दोनों हाथ नहीं दिख रहा है क्या, ये इतना। चलो इधर अब देखो 48 और 96, इनके फैक्टर करो अलग अलग सभी के, हाँ अलग अलग सभी के फैक्टर कर लो, और फैक्टर करने के बाद फटाफट आगे बढ़ो। इसको मिटा दूं इधर साइड में, इसका आंसर कोई बताएगा क्या? जेपी भाई बोल रहे हैं 96, दिनेश इसका भी छियानवे आएगा का? मैंने एलसीएम पूछा है भाई साहब, एलसीएम, एलसीएम मैंने पूछा है, इसका कितना आएगा? अरे इसका कितना आएगा नए वाले का? चंदन कुमार बच्चा तुम हाथी काहे भेज रहे हो? हाँ हाथी मेरे साथी सुने हो कि नहीं? फिर सब छियानवे बता रहे हैं। हाँ देखो इधर two into two into two into two, ये काहे की लिख रहे हैं हम? अरे इसका फैक्टर कर रहे हैं गधो, फोर्टी एट का, दो दूना चार दूना आठ, आठ दूना सोलह और सोलह तीन अड़तालीस। देखो जो भी बोलते हैं ना आप लोगों को बड़े प्यार से बोलते हैं, और इसको दिल पे मत लिया करो यार, मुझे तो गधा बोल दिया मैं नहीं देखूंगा, इसलिए बोलते हैं कि तुम बोर ना हो, और सबको बोल रहे हैं, इसमें स्पेशली नाम भी ले लें का किसको बोले हैं। देखो इसलिए नाम नहीं लेते किसी का। चलो भाई आ, आगे बढ़े, सब कुछ ठीक चल रहा है ना? साहिल raj आ गए बच्चा तुम, ठीक है चलो। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह तिया अड़तालीस, सही है ना? मैंने सही लिखा कि नहीं? इसमें कोई दिक्कत भाई नहीं ना? चलो फिर इसका कर लो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, हमें लग रहा है गड़बड़ा जाएगा इसके बाद। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, और फिर निकाल दें क्या इसका एलसीएम, मतलब गुणनखंड कर दें क्या?
अड़तालीस दूना तो छियानबे होता है ना। हाँ ठीक है, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और सोलह तिया अड़तालीस, यही तो होता है ना, अड़तालीस दूना छियानबे होता है। इसका मतलब ये होगा सोलह दूना बत्तीस तिया ही, तीन दूना छह, तीन त्रिका नौ, ठीक है। ये क्या हो गया, इसका फैक्टर हो गया। अब देखो यहाँ पे समझो, समझो लेकिन प्यार से समझो भाई। सोनू कुमार बच्चा पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू, पढ़ाई पे ध्यान दो राजा। हाँ देखो इधर समझो, ये हो गया कंप्लीट। हमें क्या करना था, हमें निकालना था L C M, least common multiple, लघुत्तम समापवर्त। सामने से हट जा रहा हूं, बोर्ड देख लो थोड़ा, हमारी शक्ल भी देख लिया करो बीच बीच में। हाँ चलो, तो अब क्या होगा, इनके पेयर बनाओ भाई, जोड़ी बनाओ इनकी, पंडित बुला लाओ और इनकी जोड़ी बनाओ, कितने लोगों की जोड़ी बन रही देखो यहाँ पे है कोई पंडित वंडित इसमें कि नहीं। चलो बन गई ना। अब देखो समझो, देखो इधर समझो, समझो समझो अच्छे से समझो। कितने पेयर बने हैं, एक दो तीन चार। अरे गधों एक ठी और बन रहा है ये पांचवा। इतने पेयर बन गए ना, सबसे एक एक पकड़ लो, इसमें से एक दो, इसमें से एक दो, इसमें से एक दो और इसमें से भी एक दो, यानी ये चार तो दो वाला आ गया, एक ठी इसका भी बना है, ये भी आ गया बेचारा। देखो सबकी तो जोड़ी बन गई इतने लोगों की, ये बेचारा मायूस अकेला इसी बीच में लटका है, ये कह रहा मेरी तो जोड़ी नहीं बन रही। तो एलसीएम में क्या करते हैं, जो बच जाता है लास्ट में उसको भी लिख लेते हैं, ठीक है, जो बच जाता है उसको भी लिख लेते हैं। ये बस हो गया, चार्ज में लगाइए। चल आगे बढ़े, आप समझो, आगे समझो, मतलब समझो, सबका मल्टीपल कर लो, कितना आएगा भाई साहब, सतबीर जी बताइए कितना आएगा। हाँ चलो आगे देखो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, और बत्तीस दिया ही तो वही आ जाएगा यार, तीन दूना छह, तीन तिरिका नौ, नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। कितना आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स। इधर दिख रहा है ना, हाँ इधर दिख रहा है ना, बात समझ में आई ना। चलो ठीक है, किसी को कोई डाउट है तो बता दो, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। छाप लिए भाई, जितने भी साथी हमारे नए जुड़े हैं चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, ये आपकी जिम्मेदारी है बाबू, जिससे कि बिल्कुल फ्री पढ़ सको घर बैठे। जल्दी करो, देर ना करो, ठीक है। देखो लाइट थोड़ा डिसमिस हो रही थी, आ, कुछ मुसीबतें आ गई थी उसमें, मतलब।
सब समझ रहे हो तुम, अब ना बताएंगे ज़्यादा मतलब। चलो भाई, जिनको भी डंडा ही करना है एकदम से, कसम खा के आए हैं कि पढ़ाने नहीं देंगे, उनका नाम हम कतई नहीं बोलेंगे, उनको देखेंगे ही नहीं। मान लो कि वो अपनी खोपड़ी पीट रहे हैं, पागल हैं, हंड्रेड परसेंट पागल घोषित हो गए वो। चलो नाइन्टी सिक्स आएगा, आप लोग लिख लिए। अच्छा एक काम करते हैं हम लोग, ये तो हो गया गुणनखंड विधि ना, कौन सी विधि है ये? गुणनखंड विधि। आज हम एचसीएफ के बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे, एलसीएम के बारे में ही बात करेंगे। अब हम इसकी भाग विधि भी बता दें क्या? क्या कह रहे हो, भाग विधि बताएं? हाँ भाग विधि बताएंगे, लेकिन दूसरा नंबर से, नया नंबर से। इधर साइड में समझो, देखो अलग तरीके से समझाएंगे अब भाग विधि, बस आप प्यार से देखना और ईमानदारी से देखना। एक बात समझ लो, अगर मैथ नहीं आती तो आएगी यार, बहुत कठिन नहीं, बहुत आसान है मैथ। इसलिए नहीं आती क्योंकि आपका ध्यान जो है सौ परसेंट इस पे नहीं केंद्रित हो पाता है और आपका दिमाग कहीं ना कहीं और भी घूमता रहता है साथ साथ में। कुछ लोग हैं वीडियो तो देख रहे हैं, पढ़ तो रहे हैं, ऊपर से मैसेज भी आ रहा है, क्लिंग क्लिंग चैटिंग भी करे जा रहे हैं। तुम्हारा आधा से ज़्यादा सब दिमाग तो उधर है, क्या पढ़ोगे? हाँ कुछ लोग हैं पढ़ तो इधर रहे हैं, मोबाइल में देख भले रहे हैं, घर में टीवी भी चल रही, एक आध बार उधरों देख लेते हैं क्या हो रहा है। हाँ कुछ लोग हैं जहाँ पूरी फैमिली बैठी है, बातचीत हो रही, पंचायत हो रही, वहीं बैठे हैं, क्या पढ़ोगे? और भी ढेर सारी चीजें आपके ऊपर अलग से लागू हो सकती हैं। तो अगर आप भी ऐसी जगह पे हो तो आप जाओ बाहर कहीं बैठ जाओ, अकेले कोने में छुप जाओ, लेकिन एक जगह एकांत जगह पे बैठो जहाँ पे कोई प्रकार का डिस्टर्बेंस ना हो, तभी समझ में आएगा। समझ गए कि नहीं? अब चलो इधर साइड में देखो, हाँ अब ये नंबर है सिक्स जीरो सिक्सटी और ये है वन फोर्टी फोर। इसका हमें भाग विधि से क्या करना है, एलसीएम करना है, ठीक है, एलसीएम करना है। समझो इधर साइड में कौन सा विधि, भाग विधि। चलो भाग विधि में कैसे करते हैं आपको पता है। इसके लिए हम लोग एक बड़ा सा ऐसे बनाते हैं और उसी में सबको लाके भर देते हैं, ठीक है। देखो कैसे, ये ये भाग विधि है। अभी तक तो आप गुणनखंड विधि देख रहे थे, मैंने गुणनखंड विधि में कई करवा दिए। आ, भाई गड़बड़ हो गया ये ये देखो सिक्स जीरो सिक्सटी और वन फोर्टी फोर, इनके जो फैक्टर हैं वो थोड़े से और आपको अच्छे से आने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इसी में फैक्टर भी निकलता है, बाद में जोड़ा वोड़ा नहीं बनता है, सब एक के बार में हो जाता है। मैं कमेंट देखूंगा ना तो ये पागल कर देंगे। चलो दो से काटोगे तीस आएगा, आप सबको पता होना चाहिए कि वो कितना आएगा। अगर दो से भाग करोगे साठ में तो तीस आएगा, दो से भाग करोगे एक सौ चौवालीस में तो बहत्तर आएगा।
और दो से भाग करोगे तीस में तो पंद्रह आएगा, दो से भाग करोगे बहत्तर में तो छत्तीस आएगा। कुछ लोग कहेंगे दो से काहे कर रहे हैं, कोई बताया था का इनको दो से करने के लिए? देखो ऐसे ही कर रहे हैं। चलो मतलब सबसे पहले देखो, आ, अगर हमें कंपटीशन के लिए एलसीएम निकालना है तो इसका दूसरा तरीका है। उसका तरीका ये है कि कितनी भी बड़ी नंबर क्यों ना हो, अगर उससे रिलेटेड कोई नंबर उसमें नहीं है बीच में तो हम उसको फैक्टर नहीं करते, डायरेक्ट गुणा कर देते हैं। लेकिन हम सिखा रहे हैं बेसिक, इसलिए हम इसको थोड़ा बड़ा करेंगे, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए। प्रतिभा केसरवानी बोल रही सात सौ बीस आएगा। रविशंकर भी बोल रहे हैं भाई, लखविंदर सिंह जी कमेंट आपका आ रहा है, अनीसा सिंह, नितेश सिंह और कौन, किरण मौर्य, ठीक है। अभी ये दो से और भी कटेगा तो ये पंद्रह नहीं कटेगा, तो इसको ऐसे लिख देंगे। देखो दो का भाग पंद्रह में पूरा पूरा नहीं जाएगा तो इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इसको ऐसे लिख देंगे। उसके बाद ऊपर जो छत्तीस है, दो से भाग करोगे छत्तीस में अठारह आएगा, आप सबको पता है। ये हमारा अठारह थोड़ा अच्छा नहीं बना है, ये गंदा लग रहा है, आपकी बात मुझे लग रहा है काफ़ी मोटा तगड़ा बन गया। हाँ चलो ठीक है, समझ में आ रहा ना भाई, बुझा रहा है ना? देखो जिनके नींद ऊंद लग रही होगी ना, लाल लाल मिर्चा रखे रहा करो साथ में, समझ रहे हो ना, वो तीखा वाला। जब ज़्यादा नींद आए ना तो गुस्से में उसको खूब तेज से एक बार गटक जाया करो कट के, अरे मतलब पूरा नहीं थोड़ा सा, और फिर देखो तुम्हें कुछ ना कुछ अंदर से होगा, फिर नींद भाग जाएगी कुछ देर के लिए। और अगर तब भी नहीं जा रही ना, उस पर हल्का सा जहाँ काट के ना हाथ में लगा के ऐसे आँख रगड़ लेना बस, फिर पाँच मिनट के लिए वैसे ही शांत हो जाओगे, और फिर जाके पानी से मुंह धुल लाना। समझ गए ना, नींद नहीं आएगी, सबसे अच्छा तरीका है। चलो देखो इधर, अब दो से इसको काटोगे पंद्रह और दो नवा अठारह। हाँ आँख में मत भर लेना कि फोड़ डालो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुम आँख ही खत्म कर दो, नहीं मैं हल्का सा बोल रहा हूँ। तीन पचे पंद्रह और तीन त्रिका नौ। अब देखो नीचे जो नंबर बच रहे ना, इनका तो अब कोई फैक्टर होगा नहीं, ये कटे पिटेंगे नहीं। फिर क्या करोगे इनको भैया, ये तीन एक हो जाएगा और ये पाँच, नीचे इसके मुझे लग रहा है अब नहीं दिख रहा है ना, इसके नीचे नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो पाँच है ये भी इसी में आ जाएगा, बस इतना मान लो। यहाँ पे लिखेंगे, देखो यहाँ दिख रहा है ना, आप यहाँ लिखोगे एलसीएम बराबर, देखो एक दो तीन चार बार दो है, चार बार दो है, ठीक, और तीन कितनी बार है, दो बार है, और एक पाँच जो है ये भी इसी में उतर जाएगा, याद रखना, क्योंकि अकेले बच रहा लास्ट में, सबका मल्टीपल करना है। कोई कर पाएगा सबका गुणा कि नहीं? चंदन कुमार आ रहा समझ में? पाँच होगा सर पंद्रह की जगह, तो भैया पाँच ही तो लिखा हूँ बबुआ, ये दो से इसको किया, देखो दो से तो पाँच नहीं आएगा ना, तीन से काटेंगे तब पाँच आएगा। ये मैंने पाँच लिखा है यहाँ पे, हाँ यहाँ पे तो मैंने पाँच लिखा है ना भाई। ब्रजेश जी आ रहा समझ में? वो चीज़ तो मैंने लिखा ही है ना, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना। अब देखो इधर साइड में समझो आगे, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, और सबका गुणा करो फटाफट, ये अड़तालीस हो गया और ये तीन का पाँच में कर लो पंद्रह। मैंने दो पार्ट में इसलिए किया क्योंकि एक पार्ट में काफी बड़ा हो जा रहा था, एक बार में ये काफी बड़ा हो जा रहा था, इसलिए मैंने इसको क्या किया, दो पार्ट में कर लिया। हाँ समझ में आया ना? अब देखो इधर साइड में पंद्रह अट्ठे, हम सबको पता है कि पंद्रह का पहाड़ा कुछ लोगों को नहीं आता है भाई। पंद्रह अट्ठे कितना होगा? पंद्रह पच्चे पचहत्तर, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है ना। गुणा कर लो, आठ पंचे चालीस, आठ एक आठ चार बारह, एक सौ बीस का जीरो हासिल आया कितना, बारह, और पंद्रह चौका साठ, और साठ में बारह जोड़ दो बहत्तर, तो बच्चवा हो बाबू हो सात सौ बीस आएगा। कितना आएगा? सात सौ बीस आएगा। लिख लीजिए, छाप लीजिए फटाफट, ये हो गया। मैं सामने से हट जाता हूँ, इधर साइड में छुप जाता हूँ, आप लोग लिख लो। चलो जल्दी करो भाई। हरिओम जी आ रहा समझ में? राजशेखर, रविशंकर, पूजा, ईमान, अंशिका सिंह, चंदन कुमार, ब्रजेश, सभी को आ रहा समझ में? कोई समस्या तो नहीं हो रही ना? हम दिख रहे हैं ना अच्छे से? चलो काफ़ी जगह हो गई अब दौड़ने घूमने के लिए। आ, पहले जब फ़ोन से क्लास होता था ना तो ये खोपड़ी पे कैमरा लगा रहता था, दिमाग खराब हो जाता था, मतलब तुम हिल भी ना सको ऐसी जगह। हाँ, चलो फिर आगे बढ़े। हम्म किसी को कोई समस्या नहीं ना? चलो लिख लो फटाफट। जेपी भाई, अंकित सिंह, आता होगा, आता होगा मतलब क्या बोल रहे हो भाई? लिख ले, लिख ले, लिख ले मतलब लिख लिए। देखो कभी मैं बोलने वाला कुछ और होता हूँ, निकल कुछ और जाता है और फिर बात बनानी पड़ जाती है। समझ गए ना? चलो मिटाते हैं। कुछ लोग गरिया रहे हैं मन मन, अंदर अंदर गरिया रहे हैं कि इतना टाइम वेस्ट कर रहा है, आगे नहीं बढ़ रहा है, गधा कहीं का। चलो देखो इधर अगला क्वेश्चन अब ऐसे नहीं होगा हलवा हलवा, अब कुछ बड़े बड़े होंगे, ठीक है। कुछ लोग सोच रहे हैं कि ऐसे हम यही पढ़ाएंगे रात भर, नहीं। चलो लिखो तो 1920 और 1180, इसका जो बता देगा ना उसको तुरंत सरप्राइज मिलेगा, कैश मिलेगा, नगद मिलेगा, लेकिन सबसे पहले जो बताएगा। चलो जल्दी से रेडी हो जाओ फटाफट, अब थोड़ा सा कठिन हो जाएगा आपके लिए। ये लो, ये लो, अभी तक बहुत मजा लिए हो अठारह बीस का कर करके। चलो जल्दी करो, इसका कौन बताएगा सबसे पहले? बॉटल दिख रहा है का? ये लो, ठीक है।
यार जगह नहीं उधर साइड भाई, इसको और किनारे करने का नीचे गिर जाएगा, इसलिए मैं उससे किनारे नहीं कर सकता और ज़्यादा। और आपको पता है कि पानी गायब हो जाएगा तो मैं चिल्लाऊंगा कैसे, और मुझे आदेश भी मिला था ऊपर से ये पानी पीने के लिए, मतलब जान रहे हो ऊपर से कॉल आई थी। चलो अब तुम कुछ लोग तो समझ रहे होंगे, कुछ लोग कुछ और ही समझ रहे होंगे, जैसे भी समझ लो। चलो कितना आएगा इसका आंसर? अंकित गौतम बच्चा तुम जाग रहे हो का? हाँ अब बस करो भाई, बस करो अंकित जी, हो गया ना, आप लिए। चलो नीतू कुमारी, इसका 720 कहाँ आएगा गधों? हम्म इसका तो 720 नहीं आएगा। ये जितना भी 720 बता रहे हैं ना सब एकदम खच्चर टाइप के हैं। देखो इधर साइड समझो, इसका जो एलसीएम आएगा, अगर तुम कह रहे हो 720 आएगा ना, पहली बात तो ये अपने दिमाग में बसा लो, दोनों नंबर का एलसीएम निकालना है ना, किन्हीं भी दो संख्या का एलसीएम उन दोनों संख्याओं में से, उन दोनों संख्याओं में से किसी न किसी एक संख्या से बड़ा अवश्य होता है, उससे छोटा नहीं हो सकता है, कभी भी हो ही नहीं सकता है, उससे छोटा कभी नहीं हो सकता। शिवांश श्रीवास्तव बच्चा तुम जाग रहे हो कि सो रहे हो? चलो देखो मैं बताता हूँ। चलो देखो इधर साइड में, इधर साइड में दिख रहा है ऊपर तक ना, चलो समझो ठीक है। इधर साइड में देखो, हम जान लिए तुम कितनी पानी में हो, केवल चिल्ला रहे थे बस। ब्रजेश ब्रजेश राजपूत मतलब गुरु का आशीर्वाद। भाई गुरु का आशीर्वाद जी, जब आपको गुरु का आशीर्वाद मिल ही गया तो कहाँ से गलत होने वाला है। आपने काफ़ी अच्छी कोशिश किया, ठीक है। डीडी फ्री डिश ये लिख रहे हैं कुछ समझ रानी। बेटा तुम पहले तो लिखना सीख लो, हाँ रानी राजा बोलोगे तो गड़बड़ है, यहाँ पे पढ़ाई हो रही है। चलो 1920 1180 इनके फैक्टर करेंगे एक एक नंबर के हम सीरियल बाय सीरियल। अब देखो इधर साइड समझो, बुक नहीं जाओ तुम लोग, अब फिर मैं क्या कहूँ। चलो दो से काटोगे दो नौ अठारह, और भाई ये काफ़ी भारी यार, दर्द भी करने लगता है कान पे, इसको मैं कल से नहीं लगाऊंगा। ये लो, चलो ठीक है, नीचे से भी आवाज़ आएगी, जरूरी नहीं कि इसको कान पे रखे रहूँ। दो नौ अठारह और ये दो छंग बारह जीरो, दो पंचे दस और दो नौ अठारह। ऐसे ऐसे इनके फैक्टर करने हैं लगातार सीरियल बाय सीरियल। सभी बच्चे फटाफट कर लो जल्दी से, हाँ चलो फटाफट। अब दो से काटोगे दो चौक आठ, दो अठे सोलह। यार देख रहे हो अच्छा नहीं बन रहा ये, ये आठ मुझसे नहीं बनता सही से, पता नहीं इसकी कौन सी दुश्मनी है हमसे।
दो चौक आठ, दो अठे सोलह, मतलब चार सौ अस्सी आएगा क्या? ठीक है, इसको भी काटोगे और छोटा करोगे, दो दूना चार और ये हो जाएगा दो नौ अट्ठारह, दो पंचे दस। देखो भैया यहाँ तक तो सब ठीक ठाक था, इसके आगे जो आगे जा रहा है ना ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। आप समझते चलो फटाफट। संध्या मिश्रा जी सही है आपका, बिल्कुल सही है भाई। रविशंकर आपका भी सही है। और ये प्रतिभा केसरवानी जी आपका गलत है, हंड्रेड परसेंट गलत है केसरवानी जी आपका। दो दूना चार, दो चौक आठ, जीरो ना, दो सौ चालीस आया। इसके आगे बढ़ेंगे एक सौ बीस आएगा और ये नहीं कटेगा, अब ये नहीं कटेगा तो इसको ऐसे लिख देंगे बिना किसी चेंजिंग के, ये एक सौ बीस और ये दो सौ पंचानवे ऐसे उतारते जाएंगे। दिख तो रहा है ना, ये दो से कटेगा साठ। देखो इसको हम आपको बेसिक सिखा रहे हैं इसलिए बार बार उतार रहे हैं, नहीं तो हमें यहीं से नहीं काटना था। कहाँ से? ये जब दो से कटा था चार सौ अस्सी आ गया था ना, ये दो से फिर नहीं कट रहा था तो हमें इसको यहीं पे छोड़ देना था, मतलब डायरेक्ट गुणा कर लेना था, उत्तर आ जाता। लेकिन हमें बेसिक सिखाना आपको, इसलिए इसको हम तब तक काटेंगे जब तक कि फाइनल उत्तर ना आ जाए। वही जो आप सुनते आए हो ना कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, तो इसको तोड़ो जब तक टूटे। ये टू नाइन फाइव नीचे दिख रहा है, इसके नीचे नहीं दिखेगा। अब अब इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, वहां से जब नीचे नहीं दिख रहा है। ये साठ आया है और दो सौ पंचानवे, इसको यहाँ ले आओ। चल भाई आगे बढ़ जा। दो से काटा तो तीस आया और ये टू नाइन फाइव ऐसे लिख देंगे, थोड़ा छोटा लिखूंगा अब मैं। दो से काटूंगा तो पंद्रह और टू नाइन फाइव, फिर ये तीन से कटेगा, काफ़ी लंबा जा रहा है यार ये, तीन पचे पंद्रह और टू नाइन फाइव, फिर ये पाँच से कटेगा, पाँच एक कम पाँच। अब यहाँ पे ध्यान देना बच्चा, बहुत ही प्यार से देखना, ये फाइव से काटोगे तो ये भी कट जाएगा, पचम पच्चीस और पाँच नौ पैंतालीस, लेकिन ये फिफ्टी नाइन ना ये बड़ा खतरनाक आ जाएगा, फिफ्टी नाइन बड़ा ही खतरनाक आ जाएगा। कितना? फिफ्टी नाइन किसी से नहीं कटेगा, पहले ये बताओ कि कटेगा, तभी बोलो। फिफ्टी नाइन मतलब उनसठ, किसी संख्या से पूरी तरह से डिवाइड होगा या नहीं बताओ, हाँ या नहीं, होगा कि नहीं होगा? हम्म भाई कुछ तो कोशिश करो ना यार, तुम लोग करके आ रहे हो इतना देर से। प्रीतम यादव कटेगा कि नहीं? नहीं कटेगा खच्चरों गधों, तुम लोग को मैं अब नहीं पूछूंगा, बताते ही नहीं हो आधा घंटा तक। फिफ्टी नाइन वन और ये वन, किसी से नहीं कटेगा। कोई दूसरा भी गुरु का आशीर्वाद आ गया का? भाई देखो डबल डबल हो तो हम क्या करें, चलो ठीक है। अब भाई गुरु आशीर्वाद तो सबको देते हैं ना, एक ही लोग को थोड़ी देते हैं।
अब देखो इसका आंसर हम कहाँ लिखें, इसको हमें छोटा करना पड़ेगा। आप लोग जरा नजरें गड़ा के रखना। अब मैं थोड़ा इसको जूम से हटाऊंगा, क्या बोलते हैं उसे, जूम आउट करूंगा, और फिर आपका बोर्ड बड़ा हो जाएगा, जगह बड़ी हो जाएगी। ये लो, एक बार में दिख रहा है ना सब? चलो और थोड़ा छोटा कर दें क्या? ठीक है, अब समझो जगह काफी हो गई ना। अब क्या करेंगे, हमें क्या करना, नीचे जगह एक लाइन दिख रही ना, इधर साइड में लिख सकता हूँ प्यार से, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे लिखेंगे एलसीएम, सभी का मल्टीपल कर लेंगे, जितने भी नंबर है सबका गुणा कर लेंगे एक में, ठीक है, सबका गुणा कर लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार दो है तो सात बार दो लिखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अभी दिख रहा है ना? देखो अभी फिर से मैं जूम कर दूंगा, आप टेंशन मत लो, ठीक है, आप टेंशन मत लो, अभी फिर से मैं जूम कर दूंगा, जो छोटा दिख रहा है बड़ा दिखने लगेगा। अब देखो लास्ट में क्या बच रहा है, तीन पाँच और उनसठ, उधर दिख रहा है ना, ठीक है, ये तीन, ये पाँच और ये उनसठ दिख रहा है ना। सबका हमें क्या करना, मल्टीपल करना है। अब यही गुणा जो लोग, यही गुणा जो लोग नहीं कर पाएंगे वही गड़बड़ करेंगे। अब मल्टीपल करना यहाँ पे बड़ी बात है, आप लोग करके बताओ कितना आएगा। देखो मैं तुमको बताता हूँ एक आसान तरीका, इसको कई पार्ट में गुणा कर लो, मतलब एक ही पार्ट में मत करो, कई पार्ट में कर लो। जैसे देखो इधर साइड में कैसे समझो, मैंने सात बार दो लिखा है तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, कहीं गलत हो रहा है क्या भाई? देखो तीन बार यहाँ पे, दो ये पांच बार हो गया, दो सात बार, तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ दूना एक सौ अट्ठाईस। तो दो का सबका गुणा करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस आएगा, तीन का पाँच में करोगे पंद्रह आएगा, और पंद्रह और ये उनसठ। अब तो गुणा आप लोग कर सकते हो कि नहीं? हाँ कर सकते हो कि नहीं? कर सकते हो ना? चलो फटाफट कर लो सबका। तो ये एक सौ तेरह दो सौ अस्सी आ जाएगा। अब ये मत कहना ये कैसे आ गया, ये इसका अपना आंसर हो जाएगा। कितना बोलेंगे इसको? एक लाख तेरह हजार दो सौ अस्सी, एक लाख तेरह हजार दो सौ अस्सी। लिख लो, छाप लो भाई। अगर अलग अलग आईडी से कमेंट करना हो ना तो उसमें सबसे बड़ा पुरस्कार रविशंकर को मिलता है, क्योंकि ये ना आज तक जब से पढ़ रहे हैं कम से कम हजारों नाम बनाए होंगे, और इनकी आईडी भी कई उठी ब्लॉक है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इनको गूगल की तरफ से आशीर्वाद मिला है कि रोज़ नई आईडी बनाते हैं। लिख लिए। अब मैं इसको जूम करूंगा, जो इतना दूर गया है ना ये पास आ जाएगा। अभी इसको मैं जूम करूंगा, आप लोग लिख लिए हो तो मैं करता हूँ इसको फिर। हाँ।
चलो ठीक है, गुड, वेरी गुड भाई, वेरी गुड। कोशिश करते रहो बच्चे, टाइम मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा हो गया है। कर लिए सभी? देखो जिनको कोई बात करना है वो लोग नंबर दिया गया उस पर संपर्क करो, ठीक है भाई। देखो आपके नाम से कमेंट नहीं करवा रहे हैं बबुआ, ये लोग गधे टाइप के हैं तो मैं इनको क्या करूं। अब अगला क्वेश्चन लिखो, फिर मैं इसको जूम कर देता हूँ। चलो अब ये जूम कर दूंगा, थोड़ा बड़ा दिखने लगेगा, टेंशन मत लो। एक और करो, अब ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन नहीं करवाएंगे, बड़े बड़े करना पड़ेगा, क्योंकि आप सीख रहे हो एलसीएम। अब इसका ये मतलब नहीं कि कक्षा पाँच वाला ही पढ़ो हरदम। हाँ, लड़का लड़कियों वाले हो गए हो, शादी ब्याह हो गई, हरदम यही पढ़ोगे छोटा छोटा। हाँ, जिन लोग की नहीं हो रही है बाय डिफॉल्ट कोई प्रॉब्लम है तो वो अलग बात है। चलो 128 और 120, इसका कितना होगा? छोटा सा है, बता दो। चलो बता दो, मैं जूम कर दे रहा हूँ, टेंशन मत लो, बड़ा दिखेगा। चलो कितना आएगा बता दो जल्दी से, और ये लो मैं बड़ा कर दिया। चलो कितना आएगा, ट्राई करके बताओ कितना आएगा, जल्दी बताओ फटाफट। मिटा दें। 128 और 120 का कोई बताएगा सबसे पहले? एनीवन? चलो जल्दी करो भाई, सबसे पहले फटाफट जवाब दो, इसको मैं मिटा देता हूँ। मैंने पूछा आंसर 128 एंड 120 का एलसीएम क्या होगा। एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप पूरा कंप्लीट मैथ जल्दी से जल्दी पढ़ना चाहते हैं तो आप PVR Study का ऐप डाउनलोड करके और प्रीमियम क्लास को जरूर ज्वाइन करें। प्रीमियम क्लास को ज्वाइन करें जिससे कि आप जल्दी से जल्दी पढ़ पाएँ और बहुत जल्दी ही मैथमेटिक्स सीख जाएं। बाकी यूट्यूब पे पढ़ना है तो रात के नौ बजे और सुबह के पाँच बजे जरूर आओ, देखो पढ़ो, ठीक है। सुबह आओ, देखो और पढ़ो। ब्रजेश जी ठीक है, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। सभी साथी PVR Study का ऐप जरूर इंस्टॉल करें और एक बार जा करके प्रीमियम कोर्स को ज्वाइन करें। गारंटी हमारी होती है मैथमेटिक्स सिखाने की। मैथ में एकदम कुछ नहीं जानते हो, एकदम इतना भी नहीं जानते हो, रच्ची भर तब भी आएगा, पूरा आएगा, अच्छे से आएगा, समझ में आएगा। चलो अब इधर साइड में देखो, इसके क्या करेंगे भैया, फैक्टर करेंगे। फैक्टर करना तुम लोग जानते हो, बचपन से ही मैं चिल्लाता आया हूँ और तुम पढ़े भी हो। 128 और 120, दो से काटो, दो छंग बारह, दो चौक आठ।
ठीक है, इसमें किसी को कोई समस्या, कोई परेशानी, हैरानी नहीं ना? आवाज बस आ रही है बच्चा, मैं खुद देख रहा हूँ, तुम काहे परेशान हो। दो तिहाई छः, दो दूना चार, दो से काटो। ये फैक्टर करना आप सभी जानते हो, मैंने कई बार बताया ना। शशि सिंह, पूजा मिश्रा जी आ रहा समझ में? ये देखो दो से, फिर दो से, और फिर दो से, हाँ काटते जाओ, फटाफट काटते जाओ, इसको एकदम छोटा कर डालो, काट काट के एकदम छोटा कर डालो, मार डालो इसको काट काट के। देखो ये और ये पंद्रह, मतलब समझ गए ना, एकदम छोटा हो जाए ये, एकदम नन्ना नन्ना भर का। नीचे एकदम सबसे नीचे पंद्रह आया है, सबसे नीचे क्या आया, पंद्रह आया, नहीं दिख रहा जो ये पंद्रह है, फिफ्टीन है। आ, लेकिन मैं इसको यहाँ से मिटा देता हूँ, किसी को कंफ्यूजन ना हो। ये लो, इसके बाद मैं इसको अलग करूंगा, ये वाला दो भी यहाँ नहीं लिखेंगे भाई, फिर कोई मतलब नहीं। चलो ये फोर कामा फिफ्टीन यहाँ ले लो, साइड में दिख तो रहा है। दो दूना चार, पंद्रह, दो से काट दो, दो एक कम दो, ये पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, पाँच। इसका आंसर आएगा उन्नीस सौ बीस। जो बच्चे बता रहे हैं उन्नीस सौ बीस उनका ठीक है, उन्नीस सौ बीस आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, उन्नीस सौ बीस आएगा, ठीक है। काजल गौतम जी ठीक है, ठीक है भाई, बिल्कुल वेरी गुड काजल गौतम जी, सही आपका। आ, देखो दो दो चार एक पाँच छः सात, सात बार दो आया है, कितनी बार है, सात बार दो आया है। आ, देखो मैंने पांच बार लिख लिया, ये छः बार और ये सात बार। उसके बाद तीन है एक बार और एक बार पाँच है, चलो लिख लो। ये फाइनल में गुणा कर लो, उन्नीस सौ बीस इसका आंसर आएगा। अब इसमें और ज़्यादा तो बताना है नहीं, हाँ और ज़्यादा नहीं बताना है। रविशंकर देखो बच्चा, तुम इसीलिए ब्लॉक किए जाते हो, फिर तुम कहोगे मुझे ब्लॉक कर देते हैं, तुम नई नई नौटंकी करके आते हो, हाँ अब एक नया नाम लिख के आए हो तो तुम ब्लॉक ही रहोगे, फिर आईडी नई नई बनाते रहो, ठीक है चलो बनाते रहो तुम जब तक आईडी बने। छाप लीजिए सभी बच्चे, फटाफट लिख लीजिए। वीडियो रुक गया है, क्या करूं, आवाज़ बस आ रही है। डीपीजी गेमर बच्चा आप एक बार फिर से वीडियो को रिप्ले करो, ठीक है, एक बार फिर से रिप्ले करो, चलेगा। सभी का चल रहा है, मैं खुद देख रहा हूँ, मेरा भी चल रहा है, कोई ऐसी समस्या नहीं है जैसी आपको आ रही है। मैं आवाज़ भी देख लेता हूँ, क्या करूँ, आवाज़ बस आ रही है। डीपीजी गेमर बच्चा आप एक बार फिर से वीडियो को रिप्ले करो, ठीक है, एक बार फिर से रिप्ले करो, चलेगा। सभी का चल रहा है। सुबोध कुमार कह रहे मेरा नाम लो, सुबोध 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 और सुबोध, कितनी बार बोलूं, एक सौ आठ बार बोलूं क्या? हाँ ठीक मिस्टर सुबोध, नाम तो तुम्हारा बोल दिया मैंने। हाँ शिवम पंचाल बोल रहे बहुत छोटा चीज है बच्चा, देखो तुम छोटे पैदा हुए थे, बुरा मत मानना, है ना, बाद में सब कुछ होता बड़ा ना, तो पहले छोटा ही सीखा जाता है। चलो, और हम भी छोटा ही पैदा हुए थे, ऐसी बात नहीं है कि तुम अकेले। इधर देखो समझो, पहले अगर कोई चीज़ सीखना है तो छोटे से ही सीखना होता है, बड़े से नहीं। चलो मजा आ गई ना। तो साथियों आज का हमें लगता है टाइम ओवर हो गया है, बंद किया जाए फिर, बहुत हो गया, नहीं तो सब पढ़ाई देंगे आज ही, तो फिर तुम लोग अगले दिन आओगे काहे ना। देखिए स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, जिनको पूरा मैथ सीखना है वो नंबर नोट कर लें और इंक्वायरी करें और हमारी प्रीमियम क्लास को ज्वाइन करें। हमारा एक ही सुझाव होगा कि अगर आप मैथमेटिक्स वास्तव में सीखना चाहते हैं और कम समय में पूरा पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी प्रीमियम क्लास को अवश्य ज्वाइन करें। एक बार ज्वाइन करने के बाद आप सारी टेंशन भूल जाओगे मैथमेटिक्स की, क्योंकि वो टेंशन मैं खुद खरीद लेता हूँ आपसे पैसे दे करके। एक बार ज्वाइन करोगे तब। चलो देखो इधर साइड में ये नंबर मैं दे रहा हूँ प्रीमियम क्लास के लिए। याद रहे कि प्रीमियम क्लास के लिए शुल्क पेमेंट करना पड़ता है, और जिनको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा कमाई कर रहा भाई, वो यूट्यूब पे फ्री देखें। यूट्यूब पे सुबह पाँच बजे से और रात को नौ बजे से अभी प्रेजेंट टाइम में हमारी क्लासें फ्री आ रही हैं, ठीक है। ये प्रीमियम कोर्स के लिए है। व्हाट्सएप पर आपको ज्वाइन पेड लिख करके भेजना है, ज्वाइन पेड। लेकिन याद रहे इस पे आपको शुल्क पेमेंट करना पड़ेगा, ये फ्री की क्लास पेड वाली ज्वाइन नहीं होती है, ठीक है, समझ गए ना। और इधर साइड में समझो, जो बच्चे बिल्कुल फ्री पढ़ना चाहते हैं, वो सोच रहे हैं कि हम फ्री पढ़ेंगे, उनके लिए तरीका बता दूं, ये नंबर वंबर छोड़ो। फ्री पढ़ने के लिए आप सभी PVR Study का Telegram channel ज्वाइन करो। भाई आप टेलीग्राम का लिंक कॉपी करिए, जल्दी दीजिए तीन चार बार। PVR Study का Telegram channel ज्वाइन करिए, जिसकी लिंक देखो डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और हाँ, अभी आपको कमेंट भी कर दी जा रही, पेस्ट कर दी जा रही। सभी बच्चे PVR Study का Telegram channel ज्वाइन करें, या फिर आप टेलीग्राम पे जा करके PVR Study लिख के सर्च करो। टेलीग्राम ऐप सबके पास होगा, जिनके पास नहीं है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। टेलीग्राम ऐप व्हाट्सएप की तरह एक चैटिंग मैसेंजर ऐप है, आज ही डाउनलोड करें। टेलीग्राम में आपको पूरा कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा जल्दी से जल्दी। भाई टेलीग्राम का बोल रहा हूँ यार, तुम तो ऐप का दे रहे हो, तुम्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पता नहीं नशा वशा में वो, पता नहीं क्या दिक्कत। अच्छा रुको मैं दे रहा हूँ, देखो मैं लिंक दे दे रहा हूँ टेलीग्राम की, ठीक है। Telegram channel की मैं लिंक दे दे रहा हूँ, आप लोग ले लो फटाफट। और जिनको फ्री पढ़ना है वो ज्वाइन कर लें, और जिनको जल्दी से जल्दी पढ़ना है, कम समय में पूरा सीखना है, वो सभी PVR Study का प्रीमियम कोर्स जरूर ज्वाइन करें, अवश्य ज्वाइन करें, ठीक है।
Telegram channel की लिंक मैंने देखो पेस्ट कर दिया है, Telegram channel की लिंक देखो कमेंट में जा रही है, आप सभी छात्र जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। टेलीग्राम में पूरा कंप्लीट कोर्स आपको इकट्ठा उपलब्ध करा दिया जाता है, जो अभी तक पढ़ाया गया सब भेजा गया उसमें, समझ गए ना। जो अभी तक पढ़ाया गया है सब पढ़ा दिया गया आपको, मतलब जो अभी तक पढ़ाया गया सब उसमें है। चलिए फिर आगे बढ़ें, आगे बढ़ें फिर कोई और समस्या तो नहीं ना किसी को, और किसी का कोई सवाल? गुना करने का तरीका बताओ भाई। सुखराम नागपुरी, सुखराम नागपुरी जी देखो बच्चा सब पढ़ा दिया गया, करवा दिया गया है, करवा दिया गया ये सब, समझ गए ना। चलो फिर बंद करते हैं आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत thank you आप सभी को, दिल से धन्यवाद पूरा क्लास देखने के लिए, शुक्रिया। एंड कर दीजिए। और अगर कोई और भी।